अमिकापूर में ऑनलाइन लोन पाने के चक्कर में शहर के केनापारा इलाके में एक कपड़ा वेवसाइट ठагी का शिकार होगया तो उसने बताया कि केना पारण निवासी अमित कुमार पांडे के मुबाइल पर कुछ दिन पहले ओनलाइन लोन के संबन में मेसेज आया था और उसमें एक मुबाइल नमबर था विवसाई द्वारा नौ जनवरी को उस नमबर पर फोन का लोन के बारे में पूछ आट की वे फोन रेसीव करने वाला व्यक्ती ने खुद को माइक्रो फाइनन्स का अधिकारी बना रहा था चांसे में आकर अमित ने उसके खाते में प्रोसेसिंग फीस और अनिशलक के रूप में 49,600 रुपे जमा कर दिये